नमस्ते, मैं हूँ doctor Suresh, teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स के पीडीएफ आंसर शीट को किस तरह से चेक किया जाए और उनको मार्क्स दिए जाए, इसका डेमोन्स्ट्रेशन मैं आज देने वाला हूँ। इसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ गूगल क्रोम और गूगल क्रोम का एक एक्सटेंशन है जिसका नाम है कामी। तो उस एक्सटेंशन की मदद से हम स्टूडेंट्स के पीडीएफ फाइल में आए हुए आंसर्स को करेक्ट कर पर उसका मार्क दे सकते हैं। तो सबसे पहले दिखाता हूँ कि ये जो कामी एक्सटेंशन है उसको किस तरह से गूगल क्रोम में ऐड किया जाए। तो आप सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन कीजिए, उसमें सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको ये सारी फीचर्स दिखाई देंगे। इसके बाद सबसे नीचे आइए, एक्सटेंशन पे क्लिक कीजिए। एक्सटेंशन में आने के बाद आपको ओपन क्रोम वेब स्टोर करना है। यहाँ पर आपको सारे जो क्रोम के एक्सटेंशन है वो दिखाई देंगे। आप वहाँ पे सर्च करें कामी, और ये जो कामी है Kami extension PDF and document annotation, इस पर क्लिक कर, करके उसको ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद आपको आपके जीमेल से उसको लॉगिन करना होगा और ये जो कामी का एक्सटेंशन आ जाएगा। उसके लिए सिर्फ आपको ये इस सवाल का जवाब देना होगा कि आप किस लेवल के लिए इस एक्सटेंशन का यूज़ किया करना चाहते हो। इसके बाद ये एक्सटेंशन आपको यहाँ दिखाई देगा। ये जो नीले कलर में जो के दिखाई दे रहा है ये एक्सटेंशन है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन होगा, यहाँ से आपके स्टूडेंट्स के जो पीडीएफ फाइल्स होते हैं वो आपको अपलोड करने, अगर वो गूगल ड्राइव में तो वहाँ से कर सकते हैं या फिर आप आपके कंप्यूटर से अपलोड कर सकते हो। तो मैंने कंप्यूटर से एक पीडीएफ फाइल यहाँ पे अपलोड कर दी है। यहाँ पे आएंगे आप तो लेफ्ट साइड में जो भी फीचर्स है उसमें जहाँ भी लॉक लिखा है इसका मतलब ये फीचर फ्री अवेलेबल नहीं, उसके लिए पेड सब्सक्रिप्शन लेना होगा कामी का। तो यहाँ हमें दो ही मैं फीचर्स की बात आज करने वाला हूँ इस वीडियो में। एक तो हम इसको करेक्ट कैसे करें, मार्क्स कैसे दें और उसके ऊपर कुछ कमेंट किस तरह दें। तो हम आएंगे, पहले आएंगे ड्राइंग सेक्शन में। अगर हम टीचर है तो हम रेड कलर लेंगे और इससे हम सीधा करेक्शन करेंगे। यहाँ पे हम जिस तरह से ड्रॉ करते हैं उस तरह से हम इस पे ड्रॉ कर सकते हैं। ये फ्री हैंड टूल है, इसको सिर्फ हमें ड्रॉ करना है। अब ये पूरा जो आप ये मान लीजिए कि ये एक रेड कलर का पेन है जिससे आप कॉपी करेक्ट कर रहे हो। आप इसमें मार्क दे सकते हो, जो भी आपको ड्रॉ करना है यहाँ पे आप कर सकते हो। अब मान लीजिए अगर आप मॉडरेटर हो तो आप ग्रीन लीजिए, आप ग्रीन से फिर इसको करेक्ट कर सकते हो। ये सिर्फ मैं उसी तरह से ये एनोटेशन का यूज़ कर रहा हूँ।
ये हो गया। अब तो इस तरह से हम इसको मार्क दे सकते हैं और मैन्युअली टोटल यहाँ पे लिख सकते हैं। मान लीजिए टोटल मार्क्स उनको आठ मिल गए। उसके बाद अगर हमें कुछ कम कमेंट करनी होगी तो हम यहाँ पे कमेंट यहाँ पे हम कमेंट भी टाइप कर सकते हैं। ये क्या कमेंट यहाँ पे आ गई है, तो ये कमेंट भी स्टूडेंट्स को दिखाई देगी। यहाँ पे ये कमेंट आएगी, ये कमेंट इस जगह पे आ सकती है। जो जहाँ पे हमें कमेंट देनी है वहाँ पे हमें क्लिक करके उसके बाजू में ये टेक्स्ट बॉक्स आ जाएगा, वहाँ से आपको ये कमेंट का यूज़ करना है। तो इस तरह से इस कामी एक्सटेंशन का यूज़ करके हम इसको मार्क्स दे सकते हैं, मार्किंग कर सकते हैं। ये मार्किंग यहाँ पे आ गई, तो एग्जामिनर और मॉडरेटर दोनों यहाँ पे मार्क दे सकते हैं और यहाँ पे कमेंट भी देख सकते हैं। कमेंट यहाँ पे सेव हो जाएंगे, ये स्टूडेंट्स को स्टूडेंट भी देख सकते हैं। हम जहाँ पे करेक्ट करना है वहाँ पे हमने उसको उस टेक्स्ट पे क्लिक करके हमने उसके लिए कमेंट रख दी है। तो इस तरह से ये पीडीएफ आप यहाँ पे सेव कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे डायरेक्ट गूगल ड्राइव में भी सेव कर सकते हैं, जहाँ से आप गूगल क्लासरूम में भी इसे शेयर कर सकते हैं। इस तरह से हमें कामी एक्सटेंशन का यूज़ करके स्टूडेंट के जो आंसर शीट है उन्हें हम असेस कर सकते हैं और ये पीडीएफ फाइल उन्हें भेज सकते हैं। Thank you.